रादे रादे फ्रेंड्स वेलकम तू माय यूटूब चैनल बेस्ट नॉलेज़ फर्स्ट आप आल प्लीज तो लाइट एंड कमेंट माइट वीडियो अगर आपको इसके प्रिवेस के लेक्चर देखने हैं तो डिस्क्रिप्शन में जाके बनी मलाई प्लेजिस का लिंक है वहाँ पर वहाँ से जाकर आप मेरी प्रिवेस के लिंक देख सकते हैं है तो फस्टal वहाँ में आपको बता दूँ वीअ सी सिक्ष समेस्टमे तीन बुक की जिसमें bara will clergyail छा रही है तो डिसक्रं की बुक प्रचेश करना चाहिए येभी मैंने सगेशन दिया locking यपूपने वीडियो मेश में और एक इस पर पूरी पर्टिकुलर एक वीडियो भी बनाई है तो आप आप हाँ से जाकर देख सकते हैं आपको मेरे चैनल पर ही वो वीडियो अबलेवल है वहाँ से आप जाकर देख सकते हैं कि कौन सी बुक अच्छी रहेगी कि बुक में कितने चैप्टर है इस पर भी मैंने एक एक सेपरेट बीडियो बनाई है आप वह भी देख सकते हैं तो वह भी मेरे चैनल पर अबलेवल है अब बात कर लेते हैं इस चैप्टर की chapter का नाम है matrix inversion name से ही पता चल रहा है आपको कि आपको इस chapter में matrix का inverse find करना है matrix chapter जो है आपने सबसे first semester में first semester में पढ़के आ चुके हैं matrix क्या होती है matrix किस-किस types की होती है बहुत सारी matrix पढ़ी होंगे identity matrix, diagonal matrix upper triangular matrix, lower triangular matrix बहुत सारी types के आपने matrix पढ़ी होंगी और matrix related questions भी solve करेंगे सबसे easy जो topic होता है graduation में वो matrix का ही होता है और ये chapter भी आपका easy ही जाने वाला है so matrix inversion जब हम matrix का inverse निगालते हैं तो उसको matrix inversion कहते हैं ये तो था chapter का आपको meaning बताना एक बार chapter का meaning बताना ज़रूरी होता है कभी-कभी ऐसा होता है student पूरा chapter पढ़ लेता है लेकिन उसको main goal ही नहीं पता कि आपको chapter में करना क्या था chapter में matrix inversion find करना था matrix inversion के बारे में जानना था so आप इसमें बहुत सारे method पढ़ेंगे इस chapter में matrix को matrix के inversion को find करने के बहुत सारे आप method इसमें पढ़ेंगे so आज हम सबसे पहले जो method पढ़ेंगे उसका नाम है Jordan method तो मैं एक matrix note करूँगी और उसका आपको inverse find करना है Jordan method से simple जो आप inverse find करते थे 12th class में किसी matrix से उस method से नहीं find करना है यहाँ पर आप बहुत सारे methods पढ़ेंगे उसमें से एक है Jordan method जिसके बारे में आज हम पढ़ेंगे so मैं यहाँ पर question note कर लेती हूँ फिर आपको और अच्छे से explain करूँ so देखेंगे friends मैंने यहाँ पर यह question note क्या है find the inverse of A matrix by Gauss-Jordan method it means आपको एक matrix given है और आपको इसका inverse find करना है जो कि मैं भी आपको बता चुकी हूँ by Gauss-Jordan method Gauss-Jordan method से देखिए method के जो नेम पढ़ते हैं वो mathematician के नेम पर ही पढ़ते हैं so जिस mathematician ने इस method का process बताया उनके ही नेम पर पढ़ा है Gauss-Jordan method उनका नेम क्या होगा Gauss-Jordan तो उन्होंने इस method को अपना नाम दे दिया Gauss-Jordan method ठीक है so inverse find करना सिखते हैं और इस method का process सिखते हैं ठीक है तो first of all क्या करते हैं इस method में कुछ इस तरह से करते हैं we have A आपकी पास A matrix है I I क्या होती है identity matrix पता होगी और नहीं पता तो जान लीजे I होती है मैं यहां bracket में लिख देती हूँ I होती है identity matrix मैं कोशिश करती हूँ कि अगर कोई मेरे lecture को देख रहा है और बिल्कुल basic से सीखना चाता है तो उसको भी समझ में आ जाए कोई doubt ना रहे अगर उसके पहले के topics weak रह गए है तो वो topic मैं अच्छे सो उसको cover करा सके So I होती है identity matrix So देखिए A A क्या है जो आपको given है So आप यहां पर A लिख लीजेगा A is equal to 111, 343 and 333 334 जो इस form में होती है उसको हम matrix बोलता है इस तरह से form में Identity matrix क्यों होती है जिसके diagonal में केवल 1 होता है Diagonal में 1 होता है वाकि सारे elements 0 होते हैं इसको हम identity matrix बोलते हैं Identity matrix उसे बोलते हैं जिसके diagonal में 3 Sorry, 11 होता है and वाकि सारे elements 0 होते है 3 में इस नहीं बोला क्योंकि 3 by 3 की matrix है 2 by 2 की matrix होगी तो वो सिर्फ इतनी होगी, diagonal में 1 होगा और side में 0 होगा 3 by 3 की matrix से मतलब है देखें, यहाँ पर 3 ही row है और 3 ही columns है, यह row होती है row 1, row 2 and row 3 and you 3, column 1, column 2 and column 3, ठीक है अब इसकी need होगी, इसलिए आपको बता रही हूँ यह row होती है, यह column होती है तो यहाँ पर देखें, 3 ही row है और 3 ही column है, इसलिए हम कह सकते हैं 3 by 3 की matrix है अगर कोई matrix में 2 row है और 2 ही column है, तो उसको बोलेंगे 2 by 2 की matrix है और जिसमें row और column equal होते हैं इसमें number of row and number of columns equal होते हैं उसको हम square matrix भी बोलते हैं ठीक है, यह सब आप पढ़के आचुके होंगे बट मैं फिर भी बता देते हूँ अब इसके method पर ध्यान देते हैं हम सबसे पहले क्या करते हैं इसमें A लिखते हैं और I, identity matrix लिखते हैं अब यह लिखने के बाद क्या करते हैं इसे लिखने के बाद हम इसमें operation लगाना शुरू करते हैं ठीक है, operation लगाना मैं अपने previous वीडियो में भी काफी बता चुकी हूँ previous की जो lecture से अगर आपने उसमें देखा होगा so हमें operation जब तक लगाना है जब तक कि यह identity matrix में convert ना हो जाए यानि कि जो हमारा e है वो i ना बन जाए वो कैसे बनेगा, इसको बिल्कुल हमें इस जैसा बनाना है diagonal में इसके 1-1 करना है और बाकिसाड़ elements 0 करना है अगर ऐसा हो जाता है तो आपका जो ये इसके पास वाला term होगा, जो sorry matrix होगी इसके पास वाली, वो आपकी inverse matrix कहलाएगी देखे कैसे, operation कैसे लगाता है देखे सबसे पहले हमें यहाँ पर बनाना होता है 1 so यहाँ पर already आपका 1 है row 1 में first element तो आपको यहाँ पर नहीं बनाना होगा but इस 1 की help से आपको यहाँ पर और यहाँ पर 0 बनाना है क्योंकि देखे नीचे दोनो 0 होते है लेकिन यह बात ध्यान रखिए मैं अपने previous lecture में बता चुकी हूँ यहाँ पर आपको 0 बनाना है और जो यहाँ पर 0 बनाना है वो आपको इस 1 की help से ही बनाना है सो operation कैसे लगाएंगे operation बहुत practice के बाद समझ माते है सो मैं यह मेरी r2 है यानि की row 2 है इसमें मैं operation लगाऊंगी किस तरह से r2 minus r1 जब मैं r2 minus r1 करूंगी 1 minus 1 0 इसी तरह से मैं r3 में लगाऊंगी operation so r3 minus r1 r3 minus r1 1 minus 1 0 हो जाएगा तो इस तरह से आपके 0 बन जाएगी देखे मैं help किस के लिए r1 की दोनों में तो आपको हमेशा उसके help लेनी है जिससे आपने 1 बनाया है first बात तो यह आपको धियान रखना है second यह धियान रखना है कि आपके 0 बन रहे है तो आपका 1 चेंज ना हो जो 1 बन रहा है वो चेंज ना हो operation आगर आपके यहाँ पर 1 बन चुका है तो ऐसे operation लगाने है कि यह चेंज ना हो आगे आप 0 बना रहे हैं यह चेंज हो रहा है तो उससे कोई पायदा नहीं हो खीक है और साथ में आप यह धियान रखिए आप कहते कि R3 के लिए हम यह भी तो कर सकते थे R3-R2 1-1 0 इससे भी बन जाता बट नहीं R3-R2 इसले नहीं कर सकते थे क्योंकि जो उपर 1 बनाया है इसके ही help से आपको 0 बनाना है इसले मैंने R3-R1 रखा है अब फटा-फट यह operation जो मैंने लिखा है इसको अच्छे से समझा दिया है अब हम इसमें operation लगा देते हैं तो देखे R1 में हमने कोई changes नहीं करे है R1 as it is है तो हम R1 को हम as it is लग देंगे 1 3 3 ओके अब हमने R2 में change किया R2-R1 1-1 0 4-3 1 3-3 0 1-R3 में change करा R3-R1 1-1 0 3-3 0 4-3 1 ठीक है अब पूरी matrix में change किया कर दिया इसके जो साथ वाली matrix है इसमें भी changes होंगे तो हम इसमें भी changes करते हैं देखे कैसे R1 में R1 में कोई changes नहीं है तो हम इसको as it is लग देंगे 1 0 0 R2 में changes है क्या changes है R2-R1 0-1 1-1 1-0 1 0-0 0 R3 में changes है R3-R1 0-1 0-0 1-0 1-0 1 यह हो गया आपका ठीक है अब आपको क्या करना होता है यहाँ diagonal में सबसे पहले 1 बनाने होता है और नीचे ओपर 0 बनाना होता है यहाँ 1 बन गया इसके नीचे 0 बनाना होता है अब यहाँ 1 बनाना था यहाँ उसके नीचे 0 बनाना होता है तो यहाँ पर 0 है बट इसके उपर भी 0 बनाना होता है यहाँ नहीं है यहाँ पर 3 है तो अब हमें इसको 0 बनाना है तो हम कुछ ऐसा operation लगाएंगे तो हम किस में operation लगाएंगे R1 में R1 में operation लगाएंगे ठीक है मैंने यहाँ पर 3 से multiply करूंगे R2 में और उसको minus कर देंगे और यहाँ पर change नहीं होगा यहाँ पर भी change नहीं होगा इसनी यह operation मेरा सही बैठेगा ठीक है R1 में changes है R1 minus 3 R2 3 की 0 से multiply करूंगी 0 1 minus 0 1 R1 3 है minus 3 R2 R2 का जो element है उसकी 3 से multiply करी 3 1 से 3 3 minus 3 0 again R1 is 1 3 से multiply करूंगी 0 3 का 3 as it is रहेगा बाकी R2 और R3 में हमने कोई changes नहीं करें है तो हम उसको as it is लिख देंगे 0 1 0 0 0 0 1 clear उसके बाद देखिए इस matrix में भी changes करने पड़ेंगे हमको row 1 में तो row 1 में changes करेंगे और R2 और R3 में कोई changes नहीं है तो उनको आप as it is लिख दीज़े सबसे पहले minus 1 0 1 ठीक है अब R1 में changes करें R1 minus 3 R2 3 से multiply करूंगी 3 1 से 3 minus already और यहां पर भी minus इतना तो calculate कर ली सकते हैं graduation की math कर रहे हैं वह भी last year तो इसको अच्छे से समझ लें अब R1 0 है minus 3 R2 इसकी 3 से multiply करूंगी तो कितना आएगा minus का 3 तो minus 3 as it is फिर R1 0 है minus 3 R2 भी 0 है तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा 0 का 0 as it is अब ध्यान से देखिए 1 बन गया है यहां पर भी 0 0 बन गया ठीरे दीरे हमारी identity matrix में convert होती जा रही है यह जो matrix थी given आपको A अब देखिए यहां पर 0 बन गया अब आपको यहां पर 1 बनाना है तो यहां पर already बन है चलो अच्छी बात है थोड़े कम operation लगेंगे नहीं होता हमको लगाने पड़ते जादा operation इसके उपर 0 बनाना है इसके उपर 0 बनाना है तो 1 0 तो है बट 1 0 नहीं है तो यानि कि R1 में दुबारा operation लगेगा फिर हम identity matrix बना पाएंगे तो R1 में देखिए क्या operation लगा है मैंने बोला था 1 की help से लगाते तो 1 की help से लगाएंगे तो R1 minus 3 R3 यह operation लगाँगी मैं देखिए कैसे R1 is 3 3 की multiply करूंगी row 3 में और minus करूंगी तो 3 1 जा 3 3 minus 3 0 यहां बन जाएगा और यहां तो देखिए मैं operation लगाती हूं यहीं पर देखिए R1 में changes है R2 और R3 में कोई changes नहीं है तो आप R2 और R3 को as it is लिख दीचे R1 minus 3 R3 यहां पर 0 है तो कोई फर्क नहीं पचेगा ऐसी यहां पर भी जूर है कोई फर्क नहीं पड़ेगा ऐसी बस कहां फर्क पड़ेगा यहां पर 0 बनाने के लिए जो हमने काम जिया था अब इस वाली matrix की बात पढ़ लेते हैं तो देखिए R1 और R3 में कोई changes नहीं है ठीक है अगर आपको calculation में problem हो रही है तो आप side में calculate कर सकते हैं बट चोटी सी है इसलिए मैं यहीं पर बदा रही है R1 is minus 3 3 R3 इस से करूंगी कोई फर्क नहीं पड़ेगा विकोज 0 है तो R1 is as it is minus 3 फिर अगेन यहां पर करूंगी R1 0 है minus 3 R3 R3 is 1 3 से multiply कोई 3 1 से 3 minus का minus का 3 तो इस तहें से यहां आ गया अब आप जहां से देखिए जो आपका A चल रहा था वो पूरे operation लगा लगा के convert हो चुका है क्या कहला हैगा आपका inverse यह जो साथ वाला है तो हम इस question का inverse find कर चुके हैं जो कि आपको question में बोला था तो आप लिख सकते हैं A inverse इस तरह से denote करते हैं inverse को A inverse is equal to यह जो आपका यह वाली जो matrix आईगे यह वाली आपको note कर देंगे कितने हैं यह 7-1-1-3-1-0-3-0-1 यह हम inverse find कर चुके हैं इस question का तो यह कहलाता है Jordan method और इस method से हमको question करने होते हैं आपको I think अच्छे से समझ में आ गया होगा लेकिन फिर भी कोई doubt हो तो मुझे comment box में जरूर बता है वो doubt मैं आपका clear कर दूं thank you friends for watching my video please share like and comment more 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 thank you friends